नमस्कार दोस्तों संपाद किये सक्तरशब प्रति मिनट की गती से शुरू होगा पांस सेकेंड बाद स्टार्ट जरूरी नहीं कि किसी भी जटिल मामले पर होने वाली हर बादचीत नतीजे लेकर आए पूर्ण विराम शालिंता और समान्य वेवार के लिए भी बादचीत जरूरी होती है और परंपराओं की यतोचीत पालना से भी समधान की आशा बनी रहती है पूर्ण विराम सरकार और किसानों के बीच वारता किसानों की मूल मांग पर आकर बार बार अटक जा रही है और इस बार भी यही हुआ पूर्ण विराम सोमवार को नए साल की पहली वारता से बहुत उमीदे थी पूर्ण विराम पिछली वारता में मंत्रियों ने किसानों के साथ लंगर का आनन लिया था लेकिन इस बार इस उपचारिकता का भी निर्वहा नहीं हुआ पूर्ण विराम भोजन का समय हुआ तब यह बात सामने आ गई की दोनों पक्ष अपनी अपनी रोटियां तोडेंगे पूर्ण विराम इस से वारता के समय महोल में तलखी का अंदाजा लगाया जा सकता है किसानों का हट है कि तीनों क्रिशी कानूनों को सरकार वापस ले चुंकि अभी संसद का सत्र नहीं चल रहा है इसलिए यह काम अध्यादेश लाकर भी किया जा सकता है पूर्ण विराम दूसरी और सरकार पहले की तरह ही कानूनों को वापस लेने के पक्ष में नहीं है पूर्ण विराम पहले संभावना थी कि किसानों और सरकार के बीच क्यानूनों के एक एक विवादित पहलू पर चर्चा होगी लेकिन किसान ऐसी किसी सिल्सिलेवार चर्चा के पक्ष में नहीं है पूर्ण विराम उन्हें तीन क्रिशी कानूनों की वापसी और निउन्तम समर्थन मूलिये सुनिश्चित करने के लिए कानून बनाने के अलावा कुछ मंजूर नहीं पिछली वारता में ही सरकार ने समझाया था कि नीजी शेत्र में निउन्तम समर्थन मूलिये सुनिश्चित नहीं किया जा सकता पूनविराम क्रिशी वस्तूओं की संख्या जादा है और नीजी शेत्र को सरकार द्वारा तै कीमत पर खरीद के लिए बाध्ये नहीं किया जा सकता पूनविराम बेशक भारत में क्रिशी एक विशाल शेत्र है इतने विशाल शेत्र में कीमत या मूलिये तै करने की कोई कोशिश अर्थववस्ता के दूसरे शेत्रों को भी परभावित करेगी पूनविराम अभी जो स्थीती है उसमें कई राज्यों में मंडी की ववस्ता भी नहीं है तो स्थीती विवादस्पद हो जाएगी पूनविराम यह आरोप सहज ही लगेगा कि सरकार किनी खास राज्यों में किसानों के साथ विशेश विवार कर रही है पूनविराम अतहे सरकार का काम सभी को समान भाव से देखते हुए चलना भी है पूनविराम साथ ही कोई सरकार नहीं चाहेगी कि नियुनतम समर्थन मूल्य के लिए जगे जगे आंदोलन शुरू हो जाए पूनविराम इसके अलावा मंडी या नियुनतम समर्थन मूल्य सुनिश्चित करने में राज्ये सरकारों की भी भूमिका है पूनविराम राज्ये सरकारे अपने स्तर पर इस भूमिका को घटा या बढ़ा सकती है पूनविराम किसानों से घिरी केंद सरकार के अलावा राज्ये सरकारों को भी सोचना चाहिए पूनविराम केंद सरकार अगर इस मुद्वे पर राज्ये सरकारों से भी राय मश्वरा करे तो भारतिये लोकतंत्र के लिए यहे बहतर होगा नेक्ष्ट पैरा आठ जन्वरी को अगली वारता होगी लेकिन उससे पहले सरकार को अपने स्तर पर ठोस फैसले लेने की जरूरत है पूर्विराम देश इंतजार कर रहा है पूर्विराम बार बार एक ही बात या एक ही हट के साथ बैठना ठीक नहीं पूर्विराम आंदोलन जरूरत से जादा लंबा खीच रहा है और यहे किसी के लिए भी ठीक नहीं है क्या किसानों को मनाने की नई ठोस कोशिश हो सकती है क्या ऐसे प्रावधान पुक्ता तोर पर किये जा सकते हैं जिनसे निजी शेत्र में भी किसानों को शोशन का शिकार ना होना पड़े यहे देश के हित में ही है कि तमाम संबंदित पक्षों के बीच विश्वास की बहाली हो